बच्चों आपका 12.2 शुरू हो चुका है, class 9th का math exercise 12.2 ओपन करिए जल्दी से। आपको एक चित्र दिख रहा है स्क्रीन पर, क्या कह रहा है इसमें? कह रहा है कि एक पार्क चतुर्भुज एबीसीडी के आकार का है। एक पार्क है, पार्क जानते हो जहाँ लोग जाते हैं, बैठते हैं, घूमते टहलते हैं, एंजॉय करते हैं। आप थोड़े छोटे और बड़े हो जाओगे पता चलेगा पार्क में क्या क्या होता है। हम्म, एक्सरसाइज वगैरह करते हैं लोग, दौड़ते भी हैं, मिलने मिलाने भी जाते हैं। तो समझिए चतुर्भुज के आकार का है जो कि आपको दिख रहा है। इसमें कोण जो सी है वो 90 दिया है, 90 डिग्री दिया है, ए बी 9 सेंटीमीटर दिया है, बी सी 12 है, सी डी 5 है और ए डी 8 सेंटीमीटर है। तो इस पार्क का क्षेत्रफल पूछा है। देखो भैया, इसका पार्क का क्षेत्रफल तो आप निकाल लोगे, लेकिन उसके लिए पहले आपको इसको समझना पड़ेगा। आ, समझने के लिए पहले इसका फिगर बनाना पड़ेगा रियल में। चलिए मैं बना लेता हूँ साइड में, तब आपको बताता हूँ। अब देखिए इसमें समझिए करना क्या है। क्वेश्चन तो ये बन गया फिगर ना, समझिए। पहले तो बच्चों इसमें आप ये समझिए, अगर हमें इसका पूरे का एरिया निकालना है तो हम त्रिभुज बी सी डी और त्रिभुज ए डी बी या फिर ए बी डी दोनों का अलग-अलग एरिया निकाल कर जोड़ देंगे। ठीक है, दोनों त्रिभुज का अलग-अलग क्षेत्रफल निकाल के जोड़ देंगे तो हमारा पूरे पूरे का क्या आएगा, पार्क का क्षेत्रफल आ जाएगा। उसके लिए एक चीज ध्यान देना है, इसमें एंगल सी तो 90 दिया है कह रहा है, तो एंगल सी अगर 90 दिया है तो ये समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज में हम पाइथागोरस प्रमेय अप्लाई कर सकते हैं और समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र भी आसानी से लग जाता है, 1/2 आधार गुणे ऊंचाई, यानी इसमें हाइट दी गई होती है। ठीक है, तो इसको तो एरिया हम आराम से फाइंड कर लेंगे, लेकिन इसमें एक चीज करना है। एक चीज क्या करना है, आधार और ऊंचाई दिया है तो इसमें तो क्षेत्रफल निकालने में कोई दिक्कत नहीं है, इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। बट इसमें प्रॉब्लम है, क्यों? क्योंकि इसमें ये समकोण त्रिभुज है नहीं, समबाहु भी नहीं है, ये ऐसा त्रिभुज है जिसकी भुजाएँ बराबर और बराबर नहीं दी गई हैं, विषमबाहु है, इसमें ऊंचाई ऊंचाई नहीं दी गई, आधार भी क्लियर नहीं है। तो इस तरह के त्रिभुज के लिए ही हीरोन का सूत्र लगाया जाता है। हीरोन का सूत्र लगाएँगे उसके लिए तीनों भुजाएँ पता होनी चाहिए, तो हमें बीडी भी निकालना पड़ेगा, उसको हम बाद में निकालेंगे। पहले लिखिए जो इंपॉर्टेंट बात है, लिखिए चतुर्भुज एबीसीडी का क्षेत्रफल बराबर, या फिर चतुर्भुजाकार, चतुर्भुजाकार पार्क एबीसीडी का क्षेत्रफल बराबर, क्वेश्चन में देख लीजिए लिखा है ना, चतुर्भुज के आकार का पार्क है, क्वेश्चन पढ़ लो, चतुर्भुज एबीसीडी के आकार का है ना, देखो तो लिखो चतुर्भुजाकार, ये फार्मूला आप लिख लिए ना, इंग्लिश वाले ऐसे भी लिख सकते हैं, हाँ, area of quadrilateral ABCD equal area of ABD plus area of BCD. तो पहले हम एरिया ऑफ बीसीडी निकाल लेंगे, इन दोनों को अलग अलग निकाल के जोड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिखो area of BCD equal, Hindi वाले लिखेंगे त्रिभुज बीसीडी का क्षेत्रफल बराबर 1/2 आधार गुणे ऊंचाई, यानी बेस गुणे हाइट। तो देखो एक बटा दो, बेस इसमें ट्वेल्व दिया है, हाइट इसमें फाइव दी गई थी, ये काट देंगे, इक्वल थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, क्योंकि ये क्षेत्रफल है इसलिए सेंटीमीटर में आएगा, ठीक है। और सेंटीमीटर में सारी साइड दी गई थी कि मीटर में दी गई थी, पहले ये देखो मीटर में दी गई है साइड, क्यों देख लो पहले, मीटर में है तो आंसर भी मीटर में आएगा, सेंटीमीटर में नहीं आएगा। मीटर में दी गई है ना तो आंसर भी मीटर में आएगा बाबू, तो ये सेंटीमीटर नहीं सिर्फ मीटर, ओके। चलिए ये तो हो गया। अब अगर हमें इसका भी क्षेत्रफल मिल जाए तो दोनों जोड़ दें, लेकिन इसका पहले निकालना पड़ेगा। लिखो नीचे, देखिए यहाँ पे एक चीज समझना विशेष, हमें भुजा बीडी चाहिए, बीडी, लेकिन चाहिए किसके लिए, त्रिभुज ए बी डी के लिए हमें बी डी चाहिए, बट हम ए बी डी वाले त्रिभुज की सहायता से बी डी निकाल नहीं पाएंगे, आसान नहीं है, क्योंकि वो समकोण त्रिभुज तो है नहीं, और ये तो क्लियर है कि समकोण त्रिभुज है, और भाई ये भुजा दोनों में कॉमन है, तो हम नीचे वाले त्रिभुज की सहायता से जो समकोण वाला है पाइथागोरस लगा करके, पाइथागोरस प्रमेय बी डी फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो लिखो भुजा बी डी के लिए, नीचे लिख लो भुजा बी डी के लिए, उतना लिखने के बाद के लिए पाइथागोरस प्रमेय से लिख लो भैया, लिख लो पाइथागोरस प्रमेय से। क्या होता है पाइथागोरस का प्रमेय? आपको पता है कि कर्ण का स्क्वायर इक्वल आधार का स्क्वायर धन लंब का स्क्वायर होता है ना। कर्ण का स्क्वायर मतलब हाइपोटेनियस का स्क्वायर यानी एच का स्क्वायर इक्वल लंब का स्क्वायर यानी परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ये होता है। मैंने इसे इसलिए इंग्लिश में लिख दिया, ओके। अब इसमें देखो बाबू, जो आपका ये बी सी डी दिया त्रिभुज, बेस बी सी है, परपेंडिकुलर सी डी है, यानी लंब क्या है, सी डी है। तो हाइपोटेनियस हमें फाइंड करना है। परपेंडिकुलर कितना है, फाइव है, हाँ फाइव, बेस कितना है, ट्वेल्व है, ये स्क्वायर है याद रखना, घात दो है, ठीक है। अबे इतना गंदा को काहे को लिख रहा है, हम्म पचम पच्चीस बारह बारह में एक सौ चौवालीस, ये एक सौ उनहत्तर आ जाएगा बाबू, यानी आपका एच का स्क्वायर वन सिक्स नाइन आ जाएगा। अगर यहाँ से आप एच का वैल्यू फाइंड करोगे, कक्षा नौ में पहुंच चुके हो, तो एच का मान तेरह आ जाएगा। क्यों? क्योंकि तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होता है। आप कह सकते हो ये थर्टीन आ गई, कितनी आ गई, थर्टीन आ गई। अब हम त्रिभुज बी सी डी में, बी सी डी में नहीं, ए बी डी वाले में क्षेत्रफल वाला सूत्र लगा देंगे, हीरोन वाला, और निकाल लेंगे, दोनों को जोड़ देंगे। ये तीस आया, याद रखना, मैं इसको पूरा मिटा रहा हूँ, वीडियो को रोक करके लिखना चाहो तो लिख लो, अभी हम बाद में इसको लाके जोड़ेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसको इरेज कर रहा हूँ, जल्दी लिख लो। पंकज कुमार कमेंट आ रहा बेटा, परेशान ना रहो। कबीर स्टडी क्लब तुम्हारा भी कमेंट आ रहा है, मुझे सबका कमेंट दिख रहा है, हैरान मत रहो। चलो जल्दी फटाफट मिटाओ, चलो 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 फट से लिख लो।
देखिए इस त्रिभुज के लिए हम हीरोन फार्मूला यूज़ करेंगे। हीरोन फार्मूला आप सभी को अच्छे से पता है, आ, अभी तक मैं वही बताता आया हूँ, चैप्टर का नाम ही वही है। तो सबसे पहले यस का वैल्यू फाइंड करेंगे। सारी भुजाएँ आप ले लो, तेरह, नौ और आठ। हाँ, तेरह, नौ प्लस आठ अपान कितना है टू। यस का मान निकालोगे सीधा सीधा आएगा, दशमलव में आएगा। नौ आठ सत्रह कितना हो जाएगा, तीस ना, तीस बटा दो बराबर पंद्रह सेंटीमीटर आएगा। बहुत अच्छा है। तो बेटा अब सूत्र लगा दोगे, अतः क्षेत्रफल बराबर, क्षेत्रफल बराबर under root S into S minus A, S minus B, S minus C. S का मान पंद्रह आ गया है तो पंद्रह माइनस पहली भुजा मान लो तेरह, पंद्रह माइनस दूसरी भुजा नौ और पंद्रह माइनस तीसरी भुजा आपका कितना है आठ। इनका सबका क्या करोगे, वर्गमूल फाइंड करोगे। तो ये पंद्रह गुणे दो गुणे छः गुणे सात, ठीक है। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना। अब इनको तोड़ लीजिए अलग अलग, इनका कुल मिला के वर्गमूल निकालना हमें हल करना है। हल करने का मैं थोड़ा सा आसान तरीका बता दे रहा हूँ, समझ लो बेटा। देखो इनको तोड़ देंगे छोटी छोटी भुजा में, तीन गुणे पांच कर दो, कुछ होगा क्या? नहीं, हाँ होगा। इनको जब तीन गुणे पांच कर देंगे और इनको दो गुणे तीन कर देंगे तो एक तीन इसमें मिलेगा, एक तीन इसमें मिलेगा, तीन तीन का एक जोड़ा बन जाएगा। इसमें से एक दो निकलेगा, एक दो ये, तो इसका जोड़ा बन जाएगा। हाँ तो चलो इसको लिख लो। यहाँ के बाद यहाँ आ जाओ इधर साइड में, ठीक है, इधर आ जाओ, दिख रहा ना उधर क्लियर? समझो पंद्रह को हम लिख सकते हैं बाबू तीन गुणा पांच, ठीक है, फिर दो है ना तो दो को ऐसे लिख दीजिए, और छह को हम लिख सकते हैं दो गुणे तीन, तो छह को लिख दो दो गुणा तीन गुणा सात वैसे लिख दो। अब देखो वर्गमूल निकालते हैं, दो दो का जोड़ा बनता है, तुम्हें सबको अच्छे से पता है। तो ये एक तीन ये है, एक तीन ये है, जोड़ा बन गया, एक तीन बाहर आ गया, एक दो ये है, एक दो ये है, तो दो का भी जोड़ा आ गया, दो बाहर आ गया। अंदर में अगर बच रहा है तो एक पांच बच रहा है, एक सात बच रहा है, तो बेटा ये पांच सते पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। यानी फाइनल में हम कह सकते हैं कि आपका कितना बच रहा है, ये छः और अंडर रूट पैंतीस, ये आपका आंसर आ रहा है। लेकिन अभी इसको दशमलव में मान रख करके आप कुछ क्लियर कर लीजिए क्योंकि हमें इसे जोड़ना है, ठीक है। तो मैं ऊपर साइड में कर देता हूँ, समझ के चलोगे तो बेहतर रहेगा। आगे रख दूं क्या? इसका मान 5.91 समथिंग आएगा ना? हम्म, चलो जल्दी से कर लो भाई, इतना लिख लो, मैं मिटा के लिख देता हूँ, छोटा सा लगेगा। चलो जल्दी करो, हो गया। वीडियो को रोक करके लिख लीजिए, नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो को टच करिए, स्क्रीन पर रोकिए फटाफट, ठीक है। अब क्या करेंगे, बस नीचे जो है थोड़ा सा इसी को हल कर लीजिए।
यहाँ पर अच्छी जगह पे हल करिए। आइए, ये हो जाएगा बेटा बाबू आपका छः गुणा पैंतीस। अंडर रूट पैंतीस का मान five point nine one something आएगा लगभग में। गुणा कर लीजिए चाहे आप लोग हाँ देख लीजिए। इनका फाइनल में जब आप करोगे मल्टीपल तो 33.46 सेंटीमीटर का स्क्वायर आएगा। समझ में आया? हो गया। एक बार का कितना आया था? तीस आया था ना? तीस आया था, अभी मैंने निकाला था एक मिनट, कहीं लिखा था। तीस आया था ना, दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है? दोनों को जोड़ देंगे, आपका आंसर आ जाएगा फाइनल में। लिख लो जल्दी से। हो गया? देखो, अब हमें दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल मिल गया है, अब हम इसको क्या करेंगे? इसमें रख करके मान निकाल लेंगे। जो हमें निकालना था, चतुर्भुजाकार पार्क का क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा। समझो। आओ। ए बी सी डी का क्षेत्रफल अभी अभी मिला है thirty three point four six B C D का पहले ही निकाला था, तीस मिला था। फाइनल में जोड़ दोगे sixty three point four six centimetre square, चूंकि ये क्या है, क्षेत्रफल है। तो थर्टी फाइव मिला था, कितना मिला था यार? जोड़ लोगे ना इसको? हाँ? ये कितना मिला था? थर्टी थ्री मिला था, थर्टी फाइव मिला था, अभी थर्टी थ्री है तो मिला था। क्यों? मल्टीपल करके दिखाऊं क्या? मल्टीपल कर लो, ये मुझे कुछ गलत लग रहा है। देखो कैसे, देखो बाबू अभी आपका ये छः आया था गुणा पैंतीस, इसका मान फाइव पॉइंट नाइन वन ना, ये गलत लग रहा है। छः कम छः, छः नवा चौवन, हाफिल आया पाँच, छः पंचे तीस, पाँच पैंतीस, ये thirty five point four six आना चाहिए, थर्टी थ्री नहीं। ये मल्टीपल करने पे क्लियर हो रहा है, तो ये आपका थर्टी फाइव आएगा। आपका ये थर्टी फाइव की जगह फिर ये सिक्सटी फाइव हो जाएगा, ठीक है। ये आंसर हो गया। देखिए लगभग में आएगा, चूंकि जो इसकी मान है ये अंडर रूट पैंतीस वाला, ये लगभग में ही आया है, एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं आया है। तो आंसर में आपका थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है, बस समझ के चलना है, कोई इसको गलत नहीं काटेगा कोई एग्जामिनर, अगर आपने ये तरीका किया है तो, ठीक है। तो बच्चों इसी के साथ आपका ये क्वेश्चन खत्म होता है। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन बस थोड़ी ही देर में आपको मिलेगा, ध्यान दीजिए स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपको दिख रहा है ना, इसमें एक चित्र बना है, चतुर्भुज दिख रहा है ना, क्वाड्रेटरल बना है। कह रहा है कि चतुर्भुज एबीसीडी का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, find the area of quadrilateral ABCD, sides are given, English में ऐसे बोलेंगे ना, भुजाएं दी गई हैं जिनमें A B three centimetre, B C four centimetre और C D four centimetre, D A five centimetre और A C five centimetre are given. Okay, चलिए मैं एक फिगर बना के आपको दिखाता हूं। इसमें मैं आपको एक आइडिया बता दूं, बच्चा बाबू भैया, इसमें दो त्रिभुज आपको दिख रहा है, एक ए बी सी, एक ए सी डी या ए डी सी। दोनों त्रिभुज का अलग-अलग एरिया निकालोगे, उनको जोड़ दोगे और वही क्वाड्रेटरल का एरिया हो जाएगा, ठीक है। दोनों त्रिभुज अलग-अलग प्रकार के हैं, एक समकोण त्रिभुज है और एक विषमबाहु त्रिभुज है। तो एक में आप one upon two base into height वाला फार्मूला लगाओगे और दूसरे वाले में आप हीरोन का सूत्र लगाओगे।
ये फिगर आपको दिख रहा है ना, ध्यान दीजिए, वही मैंने बना लिया है ए बी सी और आपका ए डी सी, ठीक है। तो पहले इस वाले चित्र का आप क्या करेंगे, एरिया फाइंड करेंगे, इसका भी एरिया फाइंड करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल। लिखिए area of quadrilateral A B C D equal area of triangle A B C plus area of triangle A D C. देखिए फिगर बन गया, जो मैंने कहा वो लिख दिया गया, ठीक है, ओके। अब साथियों हमें ये देखना है कि जो त्रिभुज ए बी सी है ये समकोण त्रिभुज है भी या नहीं है। त्रिभुज ए बी सी जो इसमें दिख रहा है ये समकोण है या नहीं है, इसको हम ट्राई कर सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय लगा करके। अगर पाइथागोरस का प्रमेय लागू होता है तो लिख देंगे त्रिभुज ये समकोण है और फिर उस अकॉर्डिंग इसका फार्मूला लिखेंगे। अगर नहीं है ये समकोण त्रिभुज तो फिर हम इसमें भी हीरोन सूत्र लगाएँगे। तो चलिए इसको पहले हम ट्राई कर लेते हैं, ठीक है, पहले इसको टेस्ट कर लेते हैं। त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में इसमें हम मान लेते हैं कि कोण बी क्या है, समकोण है, ठीक है। अगर कोण बी समकोण है तो आपका आधार ए बी हो गया प्लस बी सी लंब हो गया, ए सी कर्ण हो गया। तो मान लेते हैं इसमें क्या है भैया बाबू, इसमें कोण बी बराबर नब्बे है हम मान रहे हैं, तो इसमें आपका ए सी का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर और प्लस ये बी सी का स्क्वायर होना चाहिए। ए सी का वैल्यू फाइव दिया है, ए बी थ्री दिया है और बी सी ये भी फाइव दिया था, फोर दिया था, ठीक है, ओके। ये ट्वेंटी फाइव, ये नाइन प्लस सिक्सटीन। अगर यहाँ से आप देखो तो ये बराबर आ रहा है, यानी इस पर पाइथागोरस का प्रमेय अप्लाई हो रहा है। सो बी कैन से हम कह सकते हैं कि ट्रायंगल ए बी सी क्या है, एक समकोण त्रिभुज है और कोण भी नब्बे है, ठीक है, ये लिख सकते हैं। तो इसे आप चाहें तो कर लीजिए बीच में या ना करिए। नीचे लिखिए, उपरोक्त त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लागू हो रहा है, अतः यह एक समकोण त्रिभुज है। अब समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर लगा दीजिए और लगाने के बाद इसका क्षेत्रफल निकाल लीजिए अलग से, ठीक है। इसका क्षेत्रफल एक बार निकाल लीजिए, एक बार इसका निकाल लीजिए, दोनों का रख के जोड़ दीजिए। नीचे लिख लीजिए, लिखिए जल्दी से, उपरोक्त त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लागू हो रहा है, अतः यह एक समकोण त्रिभुज है, अतः यह एक समकोण त्रिभुज है। अब अब समकोण त्रिभुज समकोण त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो बी इंटू एच यानी बेस इंटू हाइट, ठीक है? ध्यान रहे आपको, जितना मैंने बोला हिंदी उसको लिख ज़रूर लेना लिख के नीचे, ठीक है? तो देखो बेटा बाबू भैया इसमें one upon two base base इसमें थ्री है, थ्री यानी बी ए बी, हाइट यानी B C B C four है, ये दो से कट गया तो सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। कितना आएगा? छः सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी त्रिभुज ए बी सी कितना आया? छः सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है? ये आपका हो गया पहला। अब ए सी डी का क्षेत्रफल निकाल लो, ए सी डी का एरिया फाइंड कर लीजिए, इसको मिटाता हूं मैं, जल्दी करिए। इतना करने के बाद नीचे जो बोला लिख के फिर इसको लिखना, ये निकल गया, इसको याद रखना, अभी लास्ट में जोड़ देंगे। चलो अगला देखिए, ट्रायंगल ए सी डी का क्षेत्रफल निकालेंगे। इसमें एक चीज आप समझ लीजिए, ट्रायंगल जो ए सी डी है या ए डी सी, ये एक समकोण त्रिभुज नहीं है, न समबाहु है न समद्विबाहु है। हम्म, समद्विबाहु तो है, हाँ समबाहु नहीं है, न समबाहु है न समकोण है। तो ऐसी स्थिति में इसमें हम हीरोन का सूत्र लगाते हैं, ठीक है बाबू, हीरोन का फार्मूला लगाएंगे। हीरोन फार्मूला से ही इसको निकाला जा सकता है, बाकी और कोई तरीका नहीं है। तो ये होता है S into S minus A, S minus B, S minus C. ध्यान दीजिए, इसमें ए बी सी का आपका तो सारा मान दिया है, आपको दिख ही रहा तीनों, ए मान लो इसको बी इसको सी, लेकिन यस का मान नहीं दिया है। तो भैया बाबू इसमें यफ निकाल लो छोटा सा कहीं, यस का मान निकालोगे कितना आ जाएगा भाई, A plus B plus C होता है ना, अपान टू होता है, तो दस चार चौदह बटा दो बराबर सात सेंटीमीटर। ये आ गया आपका सेमी पेरीमीटर यानी अर्ध परिमाप। अब ये सात आ गया, अब इसको हम हल कर सकते हैं आराम से इजिली, ठीक है। यस का वैल्यू सेवन, सेवन माइनस, चलो हम ए सी को पहली भुजा मान लेते हैं, ए सी को, तो ये पांच है, एस माइनस बी, यस का मान सात है, ए डी को दूसरी मान लो तो ये भी पांच है, यस का मान फिर सेवन है, माइनस डी सी को तीसरी मान लो तो ये चार है। हल कर लो, कितना हो जाएगा, seven into two into two into one. देखो भैया, अगर इनको आप फाइनल में हल करोगे तो आपको क्या मिलेगा पता है, कितना मिल रहा है, कुछ करके देखो। हाँ? दो का जोड़ा बन जाएगा, बाहर आ जाएगा, तो दो अंडर रूट सात सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये इसका आंसर आया। ठीक है, लिख लीजिए फट से, आगे बढ़े, जल्दी नोट करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, बहुत जल्दी करिए।
सॉरी बच्चों, माफ़ी चाहते हैं, देखो इसमें थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है। थोड़ा सा गड़बड़ ये हो रहा है कि यहाँ पे जब आपने सबट्रैक्ट किया, सेवन में से फोर जाएगा तो यहाँ थ्री आएगा बाबू, ठीक है, वन नहीं आएगा, थ्री आएगा। तो आप यहाँ पर ध्यान दो, दो का तो जोड़ा बन गया, निकल गया, लेकिन सात और तीन का जोड़ा नहीं बन रहा है, तो ये अंडर रूट में इक्कीस आएगा बाबू, कितना आएगा, इक्कीस आएगा, टू रूट इक्कीस आएगा। और ट्वेंटी वन का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो ये वर्गमूल दशमलव में लगभग आएगा फोर पॉइंट फाइव एट के समथिंग आएगा। आप वर्गमूल निकाल के देख लेना ट्वेंटी वन का, इनका आप गुणा कर दीजिए तो आपका ये nine point one six centimetre के लगभग आएगा। समझ में आया? देखिए आपको लास्ट तक class देखना चाहिए, बीच में मिस नहीं करना चाहिए। अगर बीच में आपने मिस कर दिया तो आप इसी गड़बड़ी में ही अटक जाएँगे, तो इसलिए पूरा देखना चाहिए, ठीक है, ओके। अब ये 9.16 आ गया, एक आपका पहला क्या आया था, ओनली सिक्स आया था। चलिए फाइनल लिख लेते हैं, जल्दी करिए, चलिए हो गया डन। चलो नाइन पॉइंट वन सिक्स आया है, याद रखना क्या आया है, nine point one six, okay ठीक है। ए बी सी का क्षेत्रफल 6 सेंटीमीटर, ये 9.16 सेंटीमीटर का स्क्वायर, फाइनल में नौ छः पंद्रह दशमलव वन सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर। देखिए ये मान लगभग में होता है क्योंकि जो वर्गमूल निकाला था वो लगभग में आया था। अगर आपने सार्थक अंक और कोटिमान पढ़ा है तो उसके अकॉर्डिंग अगर इसे हम लगभग अबाउट में लिखें तो 15.20 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर आ रहा होगा, ठीक है। नियरेस्ट टेन, नियरेस्ट टेन में इसको चेंज कर दिया। आप ये भी लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, कुछ भी आप अप्रोक्सीमेट वैल्यू आती है, ये हंड्रेड परसेंट मतलब करेक्ट नहीं होती है, ठीक है। तो बुक में हो सकता है आपके ये नीचे वाला दिया हो या ऊपर वाला दिया हो, कुछ ना कुछ दिया होगा। ये आपका क्वेश्चन डन हुआ, इसमें कोई डाउट है तो बताओ, नहीं ना? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़े, चलो अगला क्वेश्चन देखो तीसरा, जल्दी। तो बच्चों एक्सरसाइज 12.3 आपका चल रहा है, नहीं नहीं 12.2 चल रहा है अभी। 12.2 में क्वेश्चन नंबर थ्री चलेगा आज, ठीक है। थ्री के बाद फोर फाइव सिक्स सब हम आपको करवाएँगे, इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं, ज़्यादा क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में वैसे है नहीं। 12.2 में कुल नाइन क्वेश्चन है, नाइन में से ये थ्री वाला चल रहा है। कहना कि राधा ने एक रंगीन कागज से एक हवाई जहाज का चित्र बनाया। आपने बचपन में हवाई जहाज उड़ाया है कि नहीं कागज का बना बना के, है ना? जैसा कि आकृति 12.15 में दिखाया गया है, प्रयोग किए गए कागज का कुल क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये आपको फिगर दिख रहा है स्क्रीन पर, देखिए दिख रहा है ना?
इसको समझने के लिए हम आपको एक रियल का फिगर दिखाएँगे, आप इसे समझिए। इनको हटाइए, देखिए ये एक चित्र है, एक जहाज़ है कागज़ का बनाई गई है, जिसमें नीचे की जो साइड है दो सेंटीमीटर दी गई थी। आप इनका नामकरण कर सकते हो अपने हिसाब से, कुछ भी या ना करो। इनको अलग अलग पाँच भाग में बांटा गया है। ये आपका पहला भाग था, ये आपका यहाँ पे दूसरा भाग है, ये तीसरा भाग है, ये चौथा और ये पांचवा भाग है। पाँच पार्ट में अलग अलग बांटा गया, पाँचों डिजाइन अलग अलग है। देखो ये त्रिभुज के आकार का है, ये आपका समांतर चतुर्भुज जैसे लग रहा है, ये त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, ये आपका आयत जैसे लग रहा है, जो भी है। हम्म टोटल जितना भी कागज इसमें लगा सबका एरिया फाइंड करनी है। तो क्या करेंगे बच्चों, जितने भी भाग बने हैं सभी भाग का अलग अलग एरिया निकालेंगे और जो सबका एरिया आ जाएगा जोड़ देंगे, वही टोटल कागज का एरिया होगा, है ना। देखिए पहले भाग का क्षेत्रफल बराबर, यहाँ पे हल लिखिए, हल पहले भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा। देखो आप सभी जानते हो बच्चा कि जो क्षेत्रफल का सूत्र होता है बहुत अच्छे से जानते हो, हाँ, अंडर रूट यस और S minus A S minus B S minus C, ये आपका फार्मूला होता है। देखो समझो, यस आ गया ना। आ, अब सवाल ये है कि इसमें यस कहाँ पे रखेंगे। देखो पहले भाग का क्षेत्रफल यानी हमें इसका एरिया निकालनी है, ये पाँच सेंटीमीटर है देख लो, ये भी पाँच है और ये एक सेंटीमीटर है, ठीक है। एक कैसे है, एक्चुअली क्या है, नीचे वाली साइड वन सेंटीमीटर दी गई थी तो इसके आधार पे हम इसको भी वन कह सकते हैं चूंकि ये बराबर है। तो पहले हम यस निकालेंगे, ठीक है। यस के लिए इधर साइड में आप कर लीजिए, यहाँ पे लिखिए अर्ध परिमाप, कहीं भी साइड में ऐसे कर लेना, S equal A plus B plus C upon two, ये फार्मूला होता है, तीनों साइड को जोड़ देते हैं तो दो साइड आपका पाँच पाँच है, ग्यारह बटा दो होगा, इक्वल आपका फाइव पॉइंट फाइव होगा सेंटीमीटर, है ना। देखो भैया समझो, इनके नाम तो नहीं लिखे गए, चाहो तो आप नाम लिख लो, ए बी सी कुछ भी लिख लो। तो ये क्या आ गया, यस आ गया फाइव पॉइंट फाइव। अब पहली भुजा हम पाँच मान ले, दूसरी पाँच मान ले, तीसरी एक है, हाँ चलिए रखते हैं। तो यस का वैल्यू क्या रखोगे बाबू इसमें, फाइव पॉइंट फाइव रखते जाइए, यस की जगह पे फाइव पॉइंट फाइव, ब्रेकेट में फाइव पॉइंट फाइव माइनस फाइव, क्योंकि हम पहला वाला को पाँच माने हैं। फिर यस का मान फाइव पॉइंट फाइव, दूसरी भुजा का मान भी पाँच है। फिर यस का मान फाइव पॉइंट फाइव, तीसरी भुजा का मान एक है, ठीक है, क्लियर। हल्का तो चलिए दौड़ा दौड़ा के फटाफट इसको देखिए, ये फाइव पॉइंट फाइव अंडर रूट में ही रहेगा अभी।
देखो भैया ये साढ़े पाँच है, इसमें से पाँच घटेगा तो ज़ीरो पॉइंट फाइव बचेगा। इसका भी वही हाल है और ये आपका फोर पॉइंट फाइव बचेगा। इसमें एक काम मैं कर सकता हूँ, वो क्या है? अगर फाइव पॉइंट फाइव को हम ऐसे लिख दूँ, देखो इसमें शर्माना नहीं है, तेरा नाम धोखा रख दूँ तो नाराज़ होगी क्या? नहीं ना, समझो। 5.5 को अगर हम 11.05 लिखें तो कोई दिक्कत नहीं ना। देखो 11 इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव, ग्यारह पचे पचपन, एक अंक पर दशमलव लगेगा, फिर वही आ जाएगा। आएगा ना भाई, इसका गुणा करेंगे फिर यही आ जाएगा। यानी हम इसकी जगह पे टोटल इसकी जगह पे इतना लिख सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें वर्गमूल निकालना है और आपके लिए कहानी हो जाएगी आसान। चलो देखो समझो, आगे समझो। अगला 0.5 वैसे लिख लो, इनको इसी में निकाल लो लपेट के, ये 0.5 दूसरा वैसे लिख लो, तीसरा वाला 0.5 वैसे लिख लो। भैया देखो 4.5 को हम कुछ लिख सकते हैं तोड़ मरोड़ के, क्या लिख सकते हैं? Three into three into zero point five इसको भी हम लिख सकते हैं। चलो zero point five into three into three बोलो लिख सकते हैं, यानी हम तीन गुणा तीन गुणा जीरो दशमलव पाँच लिख सकते हैं, क्योंकि तीन त्रिका नौ पचे पैंतालीस और एक अंक पर दशमलव हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव, यानी फोर पॉइंट फाइव की जगह पे हम इतना लिख सकते हैं। तो हमने क्या किया, इस फोर पॉइंट फाइव की जगह पे हमने इसको इतना पूरा लिख दिया, जीरो पॉइंट फाइव को मैंने पहले लिख दिया बस, ठीक है। इसलिए लिखा क्योंकि इसका ये पेयर बन जाएगा, ये देखो बन रहा है ना, ये तीन का भी बन रहा है, केवल ग्यारह का नहीं बन रहा है तो ग्यारह अंदर में ही रह जाएगा, बाकी zero point five, zero point five से एक एक पाँच बाहर निकल जाएगा और एक तीन भी बाहर निकल जाएगा, ठीक है भैया, समझ रहे हो ना आप लोग। देखो यहाँ पे सीखने की कोशिश करो। तो देखो बाबू यहाँ पे समझो zero point five into zero point five ना, और इंटू तीन, तीन बाद में कर लेना, पचम पच्चीस, ये पच्चीस हो गया। लेकिन यहाँ पर एक अंक पर दशमलव था, यहाँ पर एक अंक पर, तो फाइनल में दो अंक पर दशमलव लगेगा जीरो पॉइंट टू फाइव। अब इसमें तीन से भी गुणा करना था, चूंकि इसमें से एक तीन भी बाहर आएगा, फाइनल में आपका ये बनेगा, देखो लिख देता हूँ भाई, एक जोड़े से जीरो पॉइंट पाँच बाहर आया, दूसरे जोड़े से जीरो पॉइंट पाँच बाहर आया, तीसरे जोड़े से तीन बाहर आया, और ये इलेवन अंदर में ही फंसा रह गया। हाँ? अब देखो ये इतना आया था इन दोनों का, तीन का भी इसी में गुणा कर दो बाबू तो पच्चीस तीन पचहत्तर होगा, दशमलव वही तीन अंक पे रहेगा, तो फाइनल में zero point seven five into under root eleven. अब अगर हम इलेवन का मान रख दें तो हमें मिल जाए सब कुछ जो मिलना चाहिए, लेकिन अंडर रूट इलेवन का मान हमें पता कहाँ होता है ऐसे आसानी से, करना पड़ेगा ना। चलो कर लो फिर, काहे को देर काहे को, चलो फटाफट देखो वर्गमूल निकालना आता है। देखिए जैसे सोलह का वर्गमूल निकालते हो चार आता है ना, हाँ पच्चीस का वर्गमूल पाँच आता है ना, वैसे इसका three point three one something आएगा। आप वर्गमूल कर लेना भाग विधि से, तो ये थ्री पॉइंट थ्री वन आएगा, लगभग में आएगा, ये अप्रोक्सीमेट, ठीक है, एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट वैल्यू नहीं है। तो आपका ये फाइनल में जो आंसर आ जाएगा टू पॉइंट फोर एट के समथिंग आएगा क्या, बताओ, मल्टीपल करो बताओ, यही आएगा ना सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बाबू भैया आपका ये पहले भाग का क्षेत्रफल आ गया, इसे कहीं लिख लो, अभी बाद में काम लगेगा। फिर इसी तरह से हम दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा सबका निकालेंगे और सबका निकल जाएगा तो जोड़ देंगे और वो हमारा टोटल कागज का क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। जल्दी लिखिए, मिटाइए, मैं आगे बढ़ता हूँ, बहुत जल्दी करिए, फास्ट, वीडियो को रिज्यूम करके लिख लीजिए। इसमें दूसरा भाग देखिए फिगर में, दूसरे भाग का क्षेत्रफल देखो भैया बाबू, दूसरा भाग एक आयत है, एक रेक्टेंगल जैसे दिख रहा है ना, तो आयत का जो क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, इसकी लेंथ 6.5 सेंटीमीटर है, तो ये 6.5 है इंटू जो बुढ़ाट है इसकी यानी चौड़ाई है 1 है, तो फाइनल में 6.5 ये सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये आपका सेकंड भाग आ गया। इसी तरह से हम थर्ड भाग का भी एरिया निकालेंगे, फोर फाइव सबका निकालेंगे। लिख लो जल्दी से, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फट से आगे बढ़ें। अगला भाग लिखिए, तीसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर। तीसरा वाला भाग आपको समझने लायक है, ये थोड़ा सा ज़्यादा समझने के लिए मांग रहा है, समझिए। तीसरा आपको कैसे लग रहा है, एक अजीब टाइप का लग रहा है, इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा ना आपको। इसमें एक काम कर सकते हो तीसरे वाले भाग में, आप इसको अगर यहाँ से मिला दो और इसको यहाँ से मिला दो तो आपको एक चीज़ मिलेगा, ये एक समबाहु त्रिभुज मिल रहा है, ये भी मिल रहा है, ये भी, यानी आपको इसमें तीन इक्वालेटरल ट्रायंगल मिल रहे हैं। बोलो बन गए ना, ये समबाहु त्रिभुज चारों तरफ बराबर, इसमें चारों तरफ बराबर, इसमें भी मिल रहा है ना। तो हम इसको कह सकते हैं थ्री इंटू थ्री इंटू क्या, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है, समबाहु यानी इक्वालेटरल ट्रायंगल का एरिया, त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये रख दो फटाफट। तो देखो भैया थ्री ऐसे ही रहेगा, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल root three upon four into भुजा का स्क्वायर होता है, यानी साइड का स्क्वायर, ये होता है ना बाबू, होता है ना। चलो three into root three upon four into side, देखो इसमें एक्चुअली ये क्या है, वन सेंटीमीटर है ना, तो अगर ये वन है तो मुझे लगता है सब चारों तरफ वन होगा कि नहीं भाई, कुछ कोशिश करके बताओ, अगर समबाहु है तो क्या होगा, वन ही होगा ना। अगर ये वन है जाहिर सी बात है ये भी वन होगा, ये भी वन, यानी सारी साइड क्या होंगी, वन वन सेंटीमीटर होंगी। तो ये वन का स्क्वायर है का तो डायरेक्ट कोई अंतर तो आएगा नहीं। देखो अंडर रूट तीन का जो वैल्यू है वो दिया होता है, अक्सर आपने देखा होगा one point seven three upon four, one का तो कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं स्क्वायर करने पर। तो देखो बच्चों साथियों, इनका आप क्या करोगे, हल करोगे तो ये फाइव पॉइंट वन नाइन आएगा लगभग, गुणा करके देख लो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच हासिल एक, पाँच सते पैंतीस एक छत्तीस, हासिल तीन, पाँच एक कम पाँच तीन आठ, मल्टीपल करके देखो एक बार।
लेकिन ये तीन से गुणा हो रहा है, पाँच से कहाँ हो रहा है? थ्री थ्री जा नाइन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री वन जा three two five, two digit पे पॉइंट अपान फोर। फाइनल में इनको कर लो तो one point two nine centimetre आएगा बेटा, one point two nine centimetre का स्क्वायर। ये आपका तीसरे भाग का क्षेत्रफल आ गया। अब देखो अगर तुम यहाँ ध्यान दो, चौथे और पांचवें भाग दोनों एक ही जैसे लग रहे हैं, इनमें सब कुछ इक्वल दिया है। इसमें देखने में आपको थोड़ा इसमें छोटा बड़ा का अंतर लग रहा है, बट ये किताब में दोनों भाग बराबर दिया है। तीन भाग हो गया, एक भाग फिर से क्वेश्चन देख लो एक बार, फिर हम इसको भी करवा देते हैं। क्वेश्चन देखो, कह रहा था राधा ने एक रंगीन कागज से हवाई जहाज का चित्र बनाया था, जैसा कि इस फिगर में दिख रहा है, तो कुल प्रयोग किए गए कागज का एरिया आपको फाइंड करना है। देखो बाबू, अगर फिगर में आप फोर और फाइव पार्ट देखो तो एक जैसे बना है पूरा पूरा, ये दोनों एक जैसे है, ठीक है। तो अब क्या लिखोगे, लिखो आगे लिखो फट से, नेक्स्ट लिखो चौथे और पांचवें भाग का क्षेत्रफल बराबर, ऊपर ही मिटा के लिखेंगे, चौथे और पांचवें भाग का क्षेत्रफल बराबर, चौथे और पांचवें भाग का क्षेत्रफल बराबर लिख लिया आपने। फोर एंड फाइव पार्ट का एरिया इक्वल, इसको थोड़ा छोटा लिखेंगे तो बेहतर आपको दिखेगा, यहाँ मैंने लिख दिया ये फोर एंड फाइव भाग का एरिया इक्वल। देखो बाबू ये आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन रहा है, नाइन्टी बन रहा है इस पे, यहाँ पे देखो ये भी नाइन्टी बन रहा है ना। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, यानी बेस इंटू हाइट होता है ना, ठीक है, okay. One upon two base, base इसमें क्या है, दिख रहा है आपको कुछ? सिक्स सेंटीमीटर दिया है ना बेस, ये सिक्स सेंटीमीटर दिया था। हाइट कितनी है, वन पॉइंट फाइव है, कुछ और है भाई, सिंपल है। ये बेस था आपका, ये हाइट थी 1.5 सेंटीमीटर, तो ये 1.5 सेंटीमीटर, इनको आप फाइव डिवाइड करोगे थ्री आएगा, थ्री का इसमें मल्टीपल करोगे तो ये 4.5 सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका कौन सा आ गया, 4.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी तक क्या आया, सुनो पहले, यहाँ सुनो, ये अभी जो एरिया आया है वो सही है, सब कुछ ठीक है। चार और पाँच दोनों का हमें करना था, लेकिन अभी एक का एरिया आया है, और चूंकि दोनों भाग बराबर हैं, सब कुछ सेम है, तो इनको हम डबल कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखिए, चूंकि चौथे व पांचवें दोनों भाग का निकालना था, इसलिए इसे हम डबल कर देंगे, ठीक है। नीचे लिखिए, इसलिए चौथे व पांचवें भाग का क्षेत्रफल equal two into four point five. तो देखो बेटा आपका ये नाइन पॉइंट जीरो सेंटीमीटर का स्क्वायर आ जाएगा, ये दोनों का आ गया, ठीक है। क्योंकि हमें पूरे, नीचे लिख लो, लिखो, क्योंकि हमें पूरे जहाज का क्षेत्रफल निकालना है, क्योंकि हमें पूरे जहाज का क्षेत्रफल निकालना है, अतः हम सभी पांचों भाग का क्षेत्रफल निकालकर उन्हें जोड़ देंगे। अतः हम सभी पांचों भाग का क्षेत्रफल निकालकर उन्हें जोड़ देंगे, ठीक है। तो नीचे लिखिए, एक बार फिर से लिखिए, जहाज में प्रयुक्त कुल कागज का क्षेत्रफल बराबर, सब जोड़ देंगे जितना भी दिया है बच्चा, फटाफट ऐड कर लो जल्दी से। पहले भाग का अभी आया था, पहले भाग का एरिया 2.48 आया था, नहीं मिल रहा देख लो पीछे पलट के। हम्म, दूसरे भाग का बाबू 4.50 आया था। तीसरे भाग का एरिया अगर तुम देखना चाहो तो 1.29 आया था, और चौथे भाग का अगर एरिया देखो तो 9 सेंटीमीटर आया था। आया था ना? फटाफट बताओ मुझे, यही आया था ना? इनको क्या करोगे, सबको जोड़ डालो तो 19.27 सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा लगभग में, अप्रोक्सीमेट आएगा, because ये लगभग में या अप्रोक्सीमेट इसलिए आएगा क्योंकि जो रूट के वैल्यू हमने कई जगह पुट किए हैं वो एक्चुअली में 100% नहीं है, ठीक है, करेक्ट, क्योंकि कोई भी जो नॉट परफेक्ट स्क्वायर या नॉट परफेक्ट क्यूब नंबर है उनका वर्गमूल या घनमूल अगर एकदम 100% एक्यूरेट सही निकालोगे तो बहुत टाइम लगेगा, बहुत लंबा हो जाएगा, तो वो लगभग में लिखा जाता है, अप्रोक्सीमेट लिखा जाता है। इस तरह से बच्चा आपका ये क्वेश्चन खत्म हो गया। किसी को कुछ भी डाउट है तो बताओ। तो क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने, देखिए ध्यान से देखिए, कह रहा है कि एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज का एक ही आधार है, यानी एक ट्रायंगल है और एक पैरेललोग्राम है, दोनों का बेस सेम है और क्षेत्रफल भी एक ही है, यानी दोनों का एरिया भी एक समान है। कह रहा है यदि त्रिभुज की भुजाएँ 26 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर हैं तो समांतर चतुर्भुज की भी भुजा दी गई है 28 सेंटीमीटर के आधार पर स्थित है, तो उसकी संगत ऊंचाई ज्ञात कीजिए, यानी हाइट ज्ञात करनी है, एच जो आपको दिख रहा है। बहुत ही सिंपल सा है, देखो मैं आपको फिगर दिखा रहा हूँ, ये रियल वाला, ये क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है और ये एक ट्रायंगल बना है यहाँ पे आपको दिख रहा है, इसका 28 सेंटीमीटर ये है ना, हम्म, ये तो कह रहा है, अगर इधर 28 है तो उधर साइड भी क्या होगा, 28 ही होगा, भाई सिंपल सी बात है, क्यों होगा कि नहीं बताओ, ये आप सबको पता है ना, अगर नीचे 28 है तो ये ऊपर भी 28 ही होगा बेटा, हाँ नहीं दिखा क्या आपको? मेरा मतलब ये था कि अगर ये 28 है तो ये भी 28 होगा, क्योंकि समांतर चतुर्भुज है तो सम्मुख भुजाएँ बराबर होती हैं। लिखिए, दिया है त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। लिखने के बाद क्या लिखोगे, देखो साथी पहले इसमें हम त्रिभुज का क्षेत्रफल फाइंड कर लेंगे, ठीक है। त्रिभुज की हमें तीनों साइड दी गई हैं, हम इनका पहले एरिया निकालेंगे त्रिभुज का, और त्रिभुज का निकालने के बाद फिर समांतर चतुर्भुज के एरिया के बराबर करेंगे, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल पहले निकाल लेते हैं, ठीक है, चलो निकाल लेते हैं। लिखो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, देखिए इनकी साइड सब अलग अलग साइज़ की हैं तो ऐसी स्थिति में ये लगता है हीरोन फार्मूला। अगर इनकी साइड इक्वल होती या फिर ये समकोण त्रिभुज बनता तो फिर कुछ और होता, लेकिन इसमें हीरोन सूत्र ही लगेगा, है ना? तो बाबू भैया ये सूत्र लगाने के लिए हमें यस चाहिए, यस मतलब सेमी पेरीमीटर, इसको किसी साइड में निकाल लेते हैं, ठीक है? यस इक्वल होता है A plus B plus C upon two, ये सूत्र होता है, ठीक है बेटा? तो तीनों भुजाएँ क्या है, छब्बीस, तीस और अट्ठाईस, रख दीजिए, छब्बीस, तीस प्लस अट्ठाईस बटा दो। यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना, ये अट्ठाईस है मतलब ट्वेंटी एट, क्या है, ट्वेंटी एट। सबको जोड़ लोगे आप तो कितना आएगा, एटी फोर आएगा ना, eighty four upon two equal forty two centimetre. कितना आया बाबू, एस का मान आपका फोर्टी टू सेंटीमीटर आया। अब यहाँ पर आपका फोर्टी टू आ जाएगा, जहाँ जहाँ यस है वहाँ वहाँ फोर्टी टू आ जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा forty two, forty two minus twenty six, ये forty two minus twenty eight, या फिर थर्टी कर दो पहले, चूंकि हमने जैसे माना था बाकी कोई फर्क नहीं पड़ता है। ट्वेंटी एट, इनको आपस में क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, घटाएंगे और फिर इन्हें सॉल्व करेंगे। इतना तो आप जानते ही हो। कितना हो जाएगा भाई ये, चलो फोर्टी टू इंटू इसमें से छब्बीस घटाओगे तो कितना आएगा, घटाना आप लोग जानते हो, सोलह आएगा ना, हम्म सोलह आएगा क्योंकि बारह में से छः गया छः और तीन में से दो गया एक, इसमें से तीस घटाओगे बारह आएगा, इसमें से अट्ठाईस घटाओगे तो चौदह आएगा। क्यों भाई, सही है कि नहीं? सही है ना। चलो अब इनके क्या करना है, हमें वर्गमूल करने हैं पूरे के। इसमें एक काम कर सकते हैं, इनको हम तोड़ सकते हैं छोटे छोटे पार्ट में। कैसे, जैसे 42 को हम सेवन इंटू सिक्स लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते हैं ना। और जो 16 है उसे हम कुछ और लिख सकते हैं, क्या 16 को क्या लिख सकते हैं, चार चौक सोलह ना होता है ना, तो इसे हम लिख लें फोर इंटू फोर। चलो इसको हम छः गुणे दो लिख लें और ये चौदह को हम लिख सकते हैं दो गुणा सात। इनका पेयर बना के देख लेते हैं। देखो अब वो फोर का एक पेयर बन जाएगा, सिक्स का भी एक पेयर बन जाएगा क्योंकि दो बार छः है, दो का भी देखो एक पेयर बन जाएगा और सात का भी बन जाएगा, यानी सबका पेयर बन रहा है का। देखो तो भैया सबका पेयर बन रहा है ना, तो कितना आ जाएगा करके देखो एक बार, सबका पेयर बन जाएगा तो सिंपल सा है, आंसर आ जाएगा फिर एक अच्छा सा। लिखो seven into six into four into two, सात छंग बयालीस और ये आठ दूना सोलह, सोलह का बयालीस में गुणा कर लो तीन सौ छत्तीस आएगा क्या?
आएगा ना 336 सेंटीमीटर? और ये स्क्वायर में रहेगा क्योंकि क्या है, एरिया है। हम्म तो 336 सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। वर्गमूल निकालने का आसान तरीका था, मैंने इनके इनके क्या किए, अलग अलग टुकड़े कर दिए, ठीक है। 42 को सेवन इंटू सिक्स कर दिया, फोर सिक्सटीन को फोर फोर कर दिया, वन टू ट्वेल्व को हमने टू सिक्स इंटू टू कर दिया, फोर्टीन को टू सेवन कर दिया, ठीक है, डन। इसको जल्दी उतारिए, मैं मिटाता हूँ। अब क्या करना है, इसी में रख देना है। त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल के बराबर था, तो हम त्रिभुज का क्षेत्रफल की जगह पे यहाँ 336 रख देंगे, समांतर चतुर्भुज का सूत्र लगा देंगे। भाई सिंपल सा है, चलो जल्दी करो, पैरेललोग्राम का फार्मूला लगाओ। देखिए यहाँ पर एक चीज आपको समझ के चलना है कि जो पैरेललोग्राम है वो एक प्रकार से रेक्टेंगल मानो, है ना। ये रेक्टेंगल जैसे तो दिख रहा है ना आपको, इसमें भी वही सारे गुण होते हैं लगभग, अगर कुछ चीज छोड़ दिया जाए, है ना। तो क्या करेंगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल 336 सेंटीमीटर स्क्वायर आया था, इसका एरिया क्या आएगा जानते हो, क्या होता है भाई, बेस इंटू परपेंडिकुलर ना, आधार इंटू लंब, यही होता है ना कि कुछ और होता है, बोलो। बेस इंटू परपेंडिकुलर यानी बी इंटू पी कर सकते हैं, हिंदी में लिख लो आधार गुणे लंब या आधार गुणे ऊंचाई, है ना, आधार गुणे ऊंचाई यही तो होता है। हम्म, सूत्र जानते हो ना इसका। चलो तो 336, देखो बाबू इसमें कुछ दिया है हमें, क्या दिया है, आधार दिया था शायद 28, देखो कहीं दिया था का, दिया था ना, बेस 28 दिया है, ये ये खुद ही दिया है 28, हमें ये एच फाइंड करना था ना, हाँ तो चलो कर लो। 336 इक्वल बी की जगह पे 28, पी की जगह पे एच, तो देखो बट्टा बाबू ये इधर आएगा 28, भाग में हो जाएगा इक्वल एच, इसको आप काटोगे डिवाइड करोगे तो हमें लगता है ये कट जाएगा। कितनी बार जाएगा, पहले 4 से काट लो, चार सते अट्ठाईस, ये 4 से कट जाएगा, चार अठे बत्तीस और चार चौका सोलह, एट्टी फोर और सेवन आया, सेवन से काट दो ट्वेल्व आएगा, यानी आप कह सकते हो ट्वेल्व इक्वल एच, यानी हम कह सकते हैं कि जो ऊंचाई आई कितना आई, बारह सेंटीमीटर, ठीक है। ठीक है बाबू, समझ में आया। तो ये आपका एंड हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर डन हो गया। किसी को कोई शिकायत है, कुछ भी कहना तो बोलो, कमेंट करके बताओ झट से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाते हैं। उसके पहले अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो PVRstudy फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करें। तो ये फोर तक आपने कर लिया था, फाइव और सिक्स मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, आप लोग इन्हें ट्राई करना घर पे, ठीक है। स्क्रीन पे दिख रहा है ना, फाइव और सिक्स आप इसे होमवर्क कर लेना। तो सेवन नंबर मैं बताने चल रहा हूँ। क्वेश्चन ध्यान से सुनो, क्या कहता है, कह रहा है कि एक पतंग, पतंग मीन्स काइट, आप जानते हो ना, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। कह रहा है कि एक पतंग तीन भिन्न भिन्न शेडों के कागजों से बनी है। साथियों, शेडों का मतलब होता है तीन अलग अलग प्रकार के कागज़ हैं, ठीक है। शेड मतलब एक चद्दर होती है, जैसे कहते हैं शेड रखा है। आपने देखा होगा गाँव में चद्दर रखी जाती है ना, जहाँ छप्पर रखते हैं, चद्दर भी रखते हैं टीना की, सीमेंट की। तो यहाँ शेड का वही मतलब है, लेकिन ये कागज़ है, आप ऐसे समझ लो कि तीन अलग अलग, हाँ सीट भी कह सकते हो शेड को, ठीक है। तो तीन अलग अलग प्रकार के कागज़ यूज़ हुए हैं, जिसमें आपको दिख रहा है इस फिगर में। अभी मैं आपको इस फिगर को और अच्छे से दिखा देता हूं। यहाँ पे देखो, ये एक प्रकार का कागज़ ये है जिसमें फर्स्ट लिखा है, जितना ये पेंट किया गया है ये। दूसरा प्रकार का आपका ये कागज़ है, ये दूसरे में ही आता है दोनों, ठीक है, इसका कलर कुछ अलग है। तीसरा प्रकार का आपका ये कागज़ है, ठीक है, ये छह सेंटीमीटर है, ये छह है या आठ है, याद रखना, ठीक है बाबू, समझ में आ रहा ना। तो तीन प्रकार के कागज़ हैं, एक तो ये है एक प्रकार का, एक प्रकार का ये सेकंड वाले दोनों में है, एक प्रकार का ये थर्ड वाले में है। अब आगे क्या कहता है, जरा ध्यान दो। कह रहा है कि पतंग का ऊपरी भाग 32 सेंटीमीटर विकर्ण का एक वर्ग है। जो ऊपरी भाग है उसका वो 32 सेंटीमीटर भाग का क्या है, एक विकर्ण है, यानी डायगोनल है। तो ये आपका क्या है, 32 सेंटीमीटर है। मोटा मोटा अगर हम बात करें, इसका नाम लिख दें तो ए बी जो है वो कितना है बाबू, 32 सेंटीमीटर। याद रखना जो ए बी है कितना है, 32 है, पूरा पूरा, ठीक है। अगर बीच में यहाँ पर हम ओ लिख दें तो आपका ओ ए 16 है और ओ बी कितना है, 16 है। ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं, ठीक है। आगे देखो, कह रहा निचला भाग 6 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर भुजाओं का एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो ज्ञात कीजिए प्रत्येक सेट में प्रयुक्त किया गया कागज कितना है। नीचे का जो भाग है वो 6 6 सेंटीमीटर का है या 8 सेंटीमीटर का है, मैंने लिख दिया। चलिए कर लेते हैं, बहुत ही आसान है, सभी का अलग अलग इसमें फाइंड करना है, सिंपल सा है, लिखिए। देखो एक चीज समझो, पहले भाग का जो एरिया होगा बाबू दूसरे भाग के एरिया के बराबर होगा। क्यों होगा? क्योंकि दोनों समान बेस पर बना है, ए बी दोनों में कॉमन है, इस वाले के लिए भी, इस वाले के लिए भी। और अगर ये विकर्ण ए बी बत्तीस है तो ये वाला लाइन भी तो बत्तीस होगा, बोलो बत्तीस होगा ना, ये और ये बत्तीस होगा। अगर हम इनका नाम मान लो लिख दिए क्यू यहाँ पर, यहाँ पर पी, तो ये पी क्यू भी तो बत्तीस होगा। तो आपका ओ पी सोलह होगा और ओ क्यू भी क्या होगा, सोलह होगा, बोलो होगा ना। तो भाई सिंपल सा है, समान बेस पर बना है, इसका परपेंडिकुलर यानी लंब जो है वो भी दोनों में सोलह सोलह बराबर है, तो यानी कि पहले दूसरे के क्या होंगे, जो एरिया होंगे वो आपस में इक्वल होंगे। तो लिखो पहले भाग का क्षेत्रफल बराबर दूसरे भाग का क्षेत्रफल। लिख लिए, ब्रैकेट में चाहे तो कारण भी लिख लो, ब्रैकेट में रीजन लिख लो, क्योंकि दोनों समान बेस पर बने हैं और इनकी लंबवत भुजाएँ भी समान है, बराबर है, ठीक है। तो साथियों यहाँ पर देखो, अगर हम इसे एक क्या माने, पहले वाले भाग का अगर आप निकालोगे इसमें फर्स्ट वाले भाग का, सेकेंड वाले का, तो एक प्रकार आपका समकोण त्रिभुज बनता नजर आ रहा है ना, आ रहा है ना। तो आप क्या लिखोगे, अतः पहले भाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, फार्मूला लगाओ फटाफट, one upon two base into perpendicular, यही तो होता है, यानी आधार इंटू ऊंचाई, यही होता है ना। लगा दो फटाफट, चलो यहाँ पर ऐसे एरो बना लो, तो इधर साइड भी वही होगा क्योंकि दोनों बराबर है। तो वन अपान टू बेस देखो कितना है इसमें, पूरा पूरा बेस कितना है भाई, बत्तीस है ना, ये भी बेस तो इसमें कह रहा था बत्तीस है विकर्ण, और ऊंचाई कितना है, सोलह है, क्योंकि ये क्या हुआ, आधा आधा डिवाइड है। तो आप कह सकते हो ओपी कितना है, सोलह है, और ओ क्यू भी सोलह है, इनको आप काट दो सोलह आएगा, सिक्सटीन सिक्स या टू फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर। यानी आप कह सकते हो कि पहले और दूसरे भाग का क्षेत्रफल दोनों कितना आया, to fifty six centimetre square आया, because दोनों आपस में बराबर हैं, ठीक है। ये क्या है, पहले भाग का क्षेत्रफल, फिर यहां लिखोगे इसलिए दूसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर ये भी हो जाएगा दो सौ छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर। अब क्या करोगे भाई, नीचे लिखो तीसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर, इसको लिख लो, कहीं मैं मिटा रहा हूं क्योंकि मुझे ऊपर आपको इसमें हीरोन फार्मूला बताना पड़ेगा। जल्दी लिख लो फटाफट, जल्दी करो भाई, लिख लो। बच्चों नाम के पीछे ना परेशान रहो, मैं सबका नाम देख रहा हूं। देखो तीसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, अगर आप ध्यान दो तो आपका जो थर्ड पार्ट है बाबू ये छः छः आठ सेंटीमीटर है। ये समकोण त्रिभुज तो है नहीं कि इसमें आप one upon two base height लगा दोगे, इसमें आप लगाओगे हीरोन फार्मूला, ठीक है। हीरोन फार्मूला ही होता है ना, S into S minus A, S minus B, S minus C. सबका कमेंट मुझे दिख रहा है। Sanjay Kumar, only funny video, और कौन है भैया, पटेल आंचल, मोहित कुमार, मोहम्मद साहिल और प्राची, प्रदीप ठाकुर, जो रोज जुड़ता है ना class में उसका नाम हम बोलते हैं, जो कभी-कभी आता उसका नहीं। आओ देखो यहाँ पे पहले आपको यस चाहिए, यफ नहीं पता ना, तो देखो बच्चा यफ निकाल लोगे, ये आपका छोटा सा सूत्र लगा के, ठीक है बाबू, यस का मान निकाल लो। ए और बी और सी तीन भुजा है, दोनों को छः छः मान लो, एक को आठ मान लो। तो छः छः बारह आठ बीस बराबर दस सेंटीमीटर, यानी यस की वैल्यू कितना आई भैया? टेन सेंटीमीटर आ गई। तो चलो बाबू कर लो। यस की जगह पे क्या रखोगे? टेन। टेन माइनस ए की जगह पर छः, टेन माइनस बी की जगह पर भी छः, टेन माइनस सी की जगह पर आठ। इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, क्योंकि दो भुजाएँ छः छः हैं, एक आठ है। चलो ओके डन, दौड़े रहो भाई। ये टेन इंटू इसको घटाओगे चार आएगा, ये भी चार आएगा, ये दो आएगा। ठीक है भाई साहब, क्लियर। देखो बाबू, फोर का वर्गमूल दो आएगा, इस फोर का भी वर्गमूल दो आएगा। एक काम अभी और आगे आप कर सकते हो, एक काम कर लो, ये चार को हम पहले लिख सकते हैं और दस को हम दो, हाँ दस को हम पाँच गुणा दो लिख दे रहे हैं, समझो। ये दस को हम पाँच गुणा दो लिख देते हैं, इस दो को वैसे लिख लेंगे। इसका जोड़ा बन गया, इसका भी जोड़ा बन गया, बोलो बन गया ना। तो एक जोड़ा से एक गिनती बाहर निकल जाएगी, तो ये फोर बाहर आ जाएगा, इसमें से टू बाहर आ जाएगा, four into two under root पाँच अंदर में बच जाएगा। तो बाबू क्या हो जाएगा आपका, eight into under root five ना, रूट पाँच का मान रख दोगे आप, क्योंकि आपको आंसर निकालना है एग्जैक्ट ना, तो two point two four four into ये कितना हो जाएगा भाई, ये इसका मान रखना है ना, इसका मान रखना है रूट पाँच का, तो two into two two four something आता है ना, ऐसे ही कुछ, ऐसे कुछ आता है ना, तो ये हो जाएगा आपका लगभग सेंटीमीटर का square, seventeen point nine two centimetre का स्क्वायर लगभग अप्रॉक्सीमेट, क्योंकि ये कोई हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट वैल्यू नहीं होती रूट वाली, ठीक है, इसलिए लगभग में इतना आएगा। इसमें किसी को कोई डाउट है तो कमेंट करो, नहीं संकोच, फटाफट बोलो। मैं सामने से हट रहा हूँ, हिल रहा हूँ, डोल रहा हूँ, आप लिख लो, जल्दी करो। हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाएँगे बहुत जल्दी ही, फटाफट। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, exercise 12.2 NCERT math कक्षा नौ। देखिए बच्चों इसमें क्या कह रहा है, आ, कह रहा है कि फर्श पर एक फूलों का डिजाइन सोलह त्रिभुजाकार फाइलों से बनाया गया है। मतलब फर्श पर, जमीन पर एक त्रिभुज के द्वारा, मतलब त्रिभुजाकार टाइल बनाया गया है। आपने देखा होगा अक्सर टाइल्स पे फूल वूल बने रहते हैं ना, जो कि आपको इस फिगर में दिख रहा है, क्वेश्चन में दिख रहा है ना। कह रहा है जिनमें से प्रत्येक की जो भुजाएँ हैं वो नौ, अट्ठाईस और पैंतीस सेंटीमीटर हैं। आकृति दी गई है, इसमें अगर आप ध्यान दो तो इसके एक पंखुड़ी में लिखा गया साइड में, देखो अट्ठाईस, पैंतीस, नौ जो है ये सब लिखा गया एक पंखुड़ी में, अगर आप ध्यान से देखो तो लिखा है ना। कह रहा है कि इन टाइलों को पचास पैसे प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से अगर पॉलिश करवाना है तो उसका चार्ज कितना होगा, ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, देखो बाबू बहुत ही सिंपल है, आसान है। हम एक काम करते हैं, इसमें सोलह टाइल दी गई है तो हम सोलह टाइल ना बना करके एक ही टाइल का सब कुछ निकाल लें, और अगर हम एक टाइल का सब कुछ निकाल लें और उसको सोलह से गुणा कर दें तो हमें सोलह टाइल का मिल जाएगा ना। तो हम क्या करेंगे, पहले एक टाइल यहाँ फिगर बनाएंगे, उसका एरिया निकालेंगे और उसके बाद जितना एरिया आएगा उसको सोलह से गुणा कर देंगे, क्योंकि सिक्सटीन टाइल है टोटल, और टोटल सभी का जितना एरिया आ जाएगा उसको पचास पैसे की दर से गुणा करके टोटल खर्चा निकाल लेंगे। चलिए दिखाता हूँ। आइए सबसे पहले फिगर बना लेते हैं। इधर साइड में आपको दिख रहा है, तो देखो बच्चा फिगर इसका ऐसे ही कुछ है बाबू, हम्म क्लियर हो रहा है ना। आ, फिगर इसका ऐसे ही कुछ है, ये ऐसा ही कुछ है ना, जिसमें ये अट्ठाईस है, ये नौ है और ये पैंतीस सेंटीमीटर है, ये माना गया है और उसमें दिया गया है। तो हम एक काम करेंगे, सबसे पहले हम, जैसा कि अभी मैं बता चुका हूं वही बात आप एक बार फिर से सुन लो, सभी सोलह टाइल की भुजाएं आपस में बराबर हैं। सभी सोलह टाइल की भुजाएं लिख लो, चाहे नीचे लिखो, चित्र बना के नीचे लिखो, सभी सोलह टाइल की भुजाएं आपस में बराबर हैं, इसलिए हम सिर्फ एक टाइल का क्षेत्रफल निकालकर उसे सोलह से गुणा करेंगे और इस तरह से हम सभी सोलह टाइल का क्षेत्रफल प्राप्त कर लेंगे। ठीक है, इतना करने के बाद आप क्या लिखोगे, यहाँ ऊपर लिखो, अतः एक टाइल का क्षेत्रफल बराबर, यहाँ पे ध्यान दीजिए ये सभी अलग-अलग साइड हैं, इक्वल नहीं है, तो हम लगाएंगे हीरोन सूत्र, आप लोग पढ़ चुके हैं। देखो बच्चों इसमें हीरोन सूत्र लगाने के लिए बाबू इसमें आपको यस पता होना चाहिए, हाँ, अर्ध परिमाप मालूम होना चाहिए, तो साइड में हम अर्ध परिमाप फाइंड कर लेंगे। तीन भुजाएं हैं, मान लो पहली पैंतीस है, दूसरी अट्ठाईस है, तीसरी नौ है, बटा दो, इनको सबको जोड़ लो, नौ आठ सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, हासिल दो, तीन दो पाँच दो सात, बराबर छत्तीस सेंटीमीटर। यानी अर्ध परिमाप कितना आ गया भैया, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर आ गया बाबू। ठीक है, क्लियर। यस की जगह पर यहाँ पर हम थर्टी सिक्स पुट करेंगे, थर्टी सिक्स यहाँ पर थर्टी सिक्स माइनस ए, ए को मान लो पैंतीस पहली भुजा, फिर thirty six minus B, B मान लो अट्ठाईस, फिर थर्टी सिक्स माइनस नाइन यानी सी वाला।
आगे मल्टीपल करते जाओ फटाफट। तो thirty six into one into इसको घटाओगे तो कितना आएगा? आठ। इसको घटाओगे तो कितना आएगा? सत्ताईस। देखो इनका वर्गमूल करना बाबू, ठीक है? क्या करना है इनका अब? वर्गमूल करना है, थोड़ा छोटे में आ जाएँगे। देखो छत्तीस का हम लिख सकते हैं क्या? छः गुणे छः लिख सकते हैं ना, इसका वर्गमूल निकल जाएगा। इसमें देखो दो गुणे दो कर सकते हैं। कुल मिला करके मैं आपको डिटेल में दिखाऊं तभी आप समझ पाओगे। छत्तीस को छः गुणे छः कर लिया, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आठ को हम लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, और देखो इसमें थोड़ा सा मुझे फिगर मिटाना पड़ेगा, मिटा दूं? चित्र में मिटा दे रहा हूँ, टेंशन मत लेना, फिर बना लेना। चलो आ, क्योंकि गड़बड़ कर रहा है, जगह नहीं आ रही। समझो समझो, केवल मतलब समझो। छत्तीस को मैंने छः गुणे छः लिख दिया। आठ को देखो बाबू मैं ऐसा लिख सकता हूँ, सत्ताईस को मैं तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस ऐसे लिख सकता हूँ। इसका एक जोड़ा बन गया छः का, दो का भी एक जोड़ा बन गया, तीन का भी एक जोड़ा बन गया। अगर आप ध्यान दो तो इसमें दो, तीन और छः, ये तीन बाहर निकल जाएंगे, एक दो वाले जोड़े से, एक तीन तीन वाले से, एक छः छः वाले से। इसमें एक दो बच रहा है, एक तीन बच रहा है, तो बेटा ये छः अंदर में बच रहा है। फाइनल में दो तिहाई छः छक छत्तीस, छत्तीस अंडर रूट छः, ये आपका आंसर हो रहा है। यहाँ पे रूट सिक्स का वैल्यू टू पॉइंट फोर फाइव आएगा लगभग में, कितना आएगा? Two point four five. Under root छः का आप वर्गमूल निकाल सकते हो भाग विधि से, इनका गुणा कर लोगे 88.2 समथिंग आएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका आ गया एक टाइल का क्षेत्रफल, ठीक है। अब आपको ये कैलकुलेशन आना चाहिए, वर्गमूल घनमूल, इतना तो फास्ट आपका होना ही चाहिए। नहीं आता है तो कमेंट करके बताना, आप इसके लिए बेसिक मैथ देख सकते हो PVRstudy में, जिसमें आपको वर्गमूल घनमूल निकालना ये सब सिखाया जाता है, ठीक है बेटा। तो इसे फट से नोट कर लो जल्दी से। एक बात और बता दें, जिनको बेसिक मैथ नहीं आती, स्क्रीन पे आप देख रहे हो ना, ये कक्षा दस तक का पूरा कोर्स इस तरह से मिलता है। अगर आप चाहो तो इसे ज्वाइन कर सकते हो, मात्र इस समय 400 और 500 में आपको मिल रहा है, जिसमें ये सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल आपको फास्ट करा दिए जाते हैं, आप जल्दी से जल्दी कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है। तो ये कोर्स भी आप ले सकते हो जल्दी ही। ओके, आगे बढ़ा जाए, चलो। अब क्या करना है, अब हमें क्षेत्रफल मिल गया एक टाइल का, अब हम 16 टाइल का क्षेत्रफल निकाल लेंगे इस तरह से, ऊपर लिखो, इसलिए 16 टाइल का क्षेत्रफल बराबर 16 टाइल का क्षेत्रफल के लिए आप क्या करोगे, 16 से इनको गुणा कर लोगे, ठीक है, लिख लो, इसलिए 16 टाइल का क्षेत्रफल बराबर इसको गुणा कर लोगे तो one four one one point two something आएगा ना, ऐसे आएगा ना, सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या आ गया, 16 टाइल का क्षेत्रफल आ गया, एरिया आ गया। आप गुणा करना जानते हो ना, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू का टू, तीन बचा, सिक्सटीन एट जा वन फोर्टी फोर, और थ्री एट कर दोगे कितना जाएगा, मल्टीपल करके देखो। हम्म, आ जाएगा ना? ठीक है, तो अब ये कर लिए। अब लिखो सोलह टाइलों पर खर्च, सोलह टाइलों पर खर्च। देखो भैया पचास पैसे प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर ये कहा है खर्चा लगेगा, कहा है ना। तो ये बताओ मुझे, इधर साइड में एक चीज समझ लो छोटा सा, क्योंकि एक रुपया बराबर सौ पैसा, ये तुम्हें सबको पता है, और इसलिए एक पैसा बराबर एक बटा सौ रुपया ना, तो इसलिए पचास पैसा बराबर कितना हो जाएगा, अब पचास गुणे एक बटा सौ रुपया, यानी पचास पैसे में एक बटा दो रुपया। बोलो पचास पैसा में एक बटा दो रुपया ना, यानी आधा रुपया ना। बोलो पचास पैसा का मतलब आधा रुपया होता है ना, होता है। तो हम एक काम करेंगे, इसको रुपया में हम लोग निकालेंगे जो आंसर आएगा, इसलिए इसे हम आ, क्या करेंगे भैया, एक बटा दो से गुणा करेंगे, डायरेक्ट रुपये में आंसर आएगा, पैसे में नहीं। अगर पचास से करोगे तो फिर पैसा में आएगा, रुपये में आ जाएगा ऐसे, ठीक है। इनको काट लो, दो सते चौदह, दो फिर जीरो, दो पंचे दस पॉइंट दो आएगा, कितना आएगा, छः आएगा ना, हाँ आएगा ना, सिक्स, यानी सात सौ पाँच दशमलव इतना रुपया, सात सौ पाँच रुपये साठ पैसा। कैसे देखो कुछ लोगों को कंफ्यूजन हो रहा होगा, तो देखो बेटा ये यही है का, ये पॉइंट टू है ना, इनको भाग कर लो अगर आप, ये चौदह है, ग्यारह पॉइंट टू, दो से भाग करोगे, देखो दो सते चौदह, ये घटाने पूरा पूरा कट गया, जीरो आ गया ना। आप ऊपर से वन उतारोगे भाग जाएगा नहीं, ऊपर जीरो उठाओगे फिर वन उतारोगे, अब पांच बार जाएगा, दस आया घटाओगे एक आया। अब देखो दशमलव इधर सब खत्म हो गया, अब उधर का गिनती बची, इसलिए यहाँ दशमलव बढ़ा के जीरो उतारोगे, दो छंग बारह, हाँ लेकिन दो छंग बारह कितना हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा ना, क्यों भाई, जीरो यहाँ तो आपने घटा लिया, ठीक है, एक आया था, ऊपर से आप दो उतारोगे ना बाबू, अब सही है। तो ये होता है, किसी को कोई डाउट है तो बताओ, नहीं ना। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन खत्म होता है और इसी के साथ आपका ये चैप्टर पूरा का पूरा खत्म हो गया, जिसका नाम था हीरोन का सूत्र। हीरोन का सूत्र अध्याय खत्म हुआ बाबू। इसमें एक क्वेश्चन है नाइन वाला, बहुत आसान है, आप लोग इसे घर से कर लेना, ये होमवर्क है, बहुत ईजी है, नहीं आएगा कमेंट करना, मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आपका एक्सरसाइज 12.2 खत्म होता है, इसी के साथ आपका चैप्टर 12 भी खत्म हो गया। अगला चैप्टर 13 नंबर आप पढ़ोगे अगली class में, जिसका नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, ठीक है। आयतन वगैरह आप पढ़ोगे अगली class में। कुछ भी कहना है कमेंट करके बताइए, निसंकोच, टेंशन मत लीजिए। इस तरह की बड़ी बड़ी class के लिए PVRstudy ऐप डाउनलोड करें, आज ही ज्वाइन करें और फुल कोर्स देखें मात्र दो महीने में। Thank you.